तो आपके ये रीकवरी की आत्रा कठीन है, प्लेयर के नाते तो साथ पुरान यापकी अमानत थी, उसको आपने आगे कर लिया, लेकिन ऐसे समय कोई वेक्ती रीकवरी करें ये, क्योंकि आपने उसमय काफी पोस्ट भी किये थे, मैं आपके पोस्ट देखता रहता था, कि एक डेढ़ साल पहले मेरे एक्सिदेंट हो गया था, तो काफी टफ टाइम चल रहा था, वह मेरे को याद एक बहुत ज़्याद क्योंकि आपका चॉछ आया था सर, मेरे मम्मी को, तो बहुत ज़्यादा दिमाग में बहुत सारी चीज़े चल रही थी, बट जब आपको टाइम पर आसपास सुनने के लिए मिलता था ज़र की क्रिकेट कभी खेलेगा या नहीं खेलेगा तो मेरे को especially wicket keeping के लिए मेरे को बोलते थे कि यार बैट्समैन तो फिर भी कर लेगा बैटिंग कर लेगा विकेट कीपिंग करेगा यह नहीं करेगा तो पिछले देड़ दो साल से सार यही सोच रहा था कि यार वापस फील्ड में आके जो कर रहा था उससे बैटर करने की ट्राइब करनी है और किसी और के लिए नहीं बट अपने आपको प्रूफ करना है नहीं वाबर डेडिगेट करके किया नहीं वापस इंटरनाशनल क्रकेट खेलना है और इंडिया को चिताने को देखना है तो जब आपका रीकवरी चल रहा था अले आप से माँ से बात किया तो मैं परने डॉक्टर से चल्चा की थी तो डॉक्टर से मैं ने उपीन ने लिया तो मैंने कहा कि भई कहीं इसको बाहर ले जाना है तो आप मुझे बताइए तो हम चिंता करेंगे लेकिन बुझे आश्यर था आपकी माँ के आत्म विश्वास को ऐसा लग रहा था जब मैं उनसे बात कर रहा था मेरा परिच्य तो नहीं था कभी मिलना तो नहीं था लेकिन ऐस तो मुझे लगा कि चीज़ को ऐसी मा मिली है वो कभी विफल नहीं जाएगा यह मेरा मन में विचारा आया था उसे समय आया था और आपने करके दिखाया जी और सबसे बड़ा मुझे लगा मैंने आप से बात किया किसी का दोस नहीं है यह मेरा दोस है यह बहुत बड़ी बात है जी वरना कोई भी बहाना निकालता गड़ा था डिकना था आपने ऐसा नहीं किया यह मेरी कलती थी शायद यह आपका जीवन के प्रतिज़ो ओपननेस है और मैं छोटी-छोटी चीज़ों को अबज़ोर करता हूं दोस्तों और हर से किसे से शीखता हूं मैं साथ बताता हूं आपका जीवन देश के पेशन्ट इन जनरल और प्लेयर्स इन पर्टिकुलर बेपका बड़ी इंस्पिरिशन लेंगे जी और मैं जानता हूं जो विकेट के पर होते हूं की जो कोचिंग होती है कि तरी कदि तराई यौको थैंक यू जो